तो स्वागत है आपका UPSC CLASSES में, और हम लोग पढ़ रहे हैं क्लाइमेटोलॉजी, जिसमें आज हमारा है लेक्चर 20। अब तक हम अपने कोप्पन स्कीम के ए और बी टाइप के दो जोन ख़त्म कर चुके हैं पिछले लेक्चर्स में। आज हम लोग देखेंगे सी, यानी कि वार्म टेम्परेट मिड लैटिट्यूड क्लाइमेट्स। तो पिछले लेक्चर्स में हम लोगों ने देखा A F, A M, A W. यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हम पढ़ चुके हैं ए टाइप ऑफ क्लाइमेट, जिसमें मैंने आपको बताया था ट्रॉपिकल वेट क्लाइमेट यानी ए एफ, ए एम यानी tropical monsoon climate, A W, W small का मतलब क्या हुआ, विंटर ड्राई। ये मैंने आपको बताया था जो कोप्पन स्कीम का सबसे पहला लेक्चर था। अगर आपने नहीं देखा है तो आप वहाँ से देख सकते हैं, तभी आपको इस लेक्चर में समझ में आएगा। तो tropical wet climate, tropical monsoon climate और tropical wet and dry climate. इसके बाद हम लोगों ने अपने बी टाइप ऑफ क्लाइमेट में पढ़ा था, जो कि थे ग्रासलैंड्स और डेजर्ट्स, जिनमें हमने पढ़ा था डेजर्ट्स में बी डब्ल्यू एच और बी डब्ल्यू के। बी डब्ल्यू एच का मतलब हमने बताया था आपको कि एच मतलब ट्रॉपिकल जोन में होने वाले, और कैपिटल डब्ल्यू का मतलब मैंने आपको बताया था डेजर्ट। तो ट्रॉपिकल डेजर्ट यानी कि सहारन टाइप डेजर्ट्स, और टेम्परेट रीजन में मैंने आपको बताया था के स्मॉल के का मतलब है कि कूल टाइप यानी कि मिड Latitudes में होने वाले, और कैपिटल डब्ल्यू का मतलब हो गया डेजर्ट्स। ऐसे ग्रासलैंड्स हमने सवाना और स्टेपे पढ़े थे। तो अब हम चलते हैं अपने सी टाइप के क्लाइमेट पे। सी टाइप क्लाइमेट या इसको हम बोलते हैं वार्म टेम्परेट और मिड लैटिट्यूड। तो इसमें हम सबसे पहले पढ़ेंगे मेडिटेरेनियन, जिसको हम बोलेंगे सी एस। तो सी का मतलब हमारा हो गया वार्म टेम्परेट, और स्मॉल एस का मतलब मैंने आपको बताया हुआ है summer dry, summer dry. Small W का मतलब विंटर ड्राई। इसका मतलब है आपको इससे केवल सी एस इन दो लेटर से ही समझ में आ रहा है कि एक तो ये मिड, मिड Latitudes पे होने वाले हैं और दूसरा समर ड्राई होगी, यानी जो प्रेसिपिटेशन होगा या रेनफॉल होगा वो विंटर में होगा। तो ये ड्राई हॉट समर, तो ये अपने आप में एक यूनिक क्लाइमेट है जो कि मेडिटेरेनियन सी के अराउंड जितने कंट्रीज हैं वहाँ पर मिलता है। दूसरा हम लोग देखेंगे ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल, यानी सब ट्रॉपिकल यानी ट्रॉपिक्स के जस्ट ऊपर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और साउदर्न हेमिस्फीयर में ये मिलने वाला है। इसको हम बोलेंगे सी एफ ए। सी का मतलब वार्म टेम्परेट, स्मॉल एफ का मतलब full year rain, full year rain का मतलब कि नो ड्राई सीजन, और स्मॉल ए का मतलब मैंने आपको बताया था कि ए बी सी डी अगर कहीं आते हैं तो वो टेम्परेचर की सेवरिटी को बताएंगे, यानी कि ए क्या हो गया वार्म, तो नो ड्राई सीजन वार्म समर। तो आपको केवल इन लेटर्स से ही जो कि मैंने अब तक आपको पढ़ाया है, आपको वहाँ के क्लाइमेट का अंदाज़ा मिल रहा होगा। तो ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल कहने का मतलब हो गया क्योंकि सब ट्रॉपिकल रीजन में है और फुल ईयर रेन है तो ह्यूमिड हो गया, और ए यानी कि वार्म हो गया। तो no dry season, full year rain और वार्म समर, ये हमारा ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट हो गया। अगला हम देखते हैं मैरीन वेस्ट कोस्ट, यानी सी जो warm temperate mid latitude climates पढ़ेंगे, इसमें हम तीन टाइप के देखेंगे, मेडिटेरेनियन, ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल और मैरीन वेस्ट कोस्ट। तो मरीन वेस्ट कोस्ट यानी कि C F, C warm temperate हो गया और एफ फुल ईयर रेन, क्योंकि ये वेस्टर्न कोस्ट पे मिलेंगे, इसका मतलब है कि वहाँ पे फुल ईयर रेन अवेलेबल रहेगी, तो इसको हम बोलेंगे सी एफ। इसमें केवल ए नहीं होगा, इसका मतलब है कि नो ड्राई सीजन, ये तो वैसे ही होगा जैसे सी एफ ए में पड़ा है, लेकिन यहाँ पे वार्म एंड कूल समर रहेगी। तो ये हमारे तीन जोन मिलेंगे जो कि हम वार्म टेम्परेट यानी कि सी में पढ़ेंगे। तो mediterranean climate जो सबसे पहले हमारा है सी एस, सी का मतलब वार्म टेम्परेट, एस का मतलब ड्राई समर। तो आप इस मैप में देख सकते हैं कि ये हमारा जो रीजन है, ये हमारा क्या हो गया, मेडिटेरेनियन सी, और इसके चारों तरफ जो हमको क्लाइमेट देखने को मिलेगा उसको हम बोलते हैं mediterranean climate, यानी कि भूमध्य सागरी, मेडिटेरेनियन सी यानी कि भूमध्य सागर। तो ये भूमध्य सागरीय जलवायु हमको यहाँ पे देखने को मिलती है। दूसरा हमको कहाँ पे मिलेगा, ये हम उसी लैटिट्यूड में देखेंगे, यानी ये 40 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड, उसी रेंज में अगर चलेंगे, उसी लैटिट्यूड में चलेंगे तो हमको ये यहाँ पे कैलिफोर्निया के पास, यहाँ पे हमारा सैन फ्रांसिस्को है अमेरिका का, तो ये क्लाइमेट हमको वहाँ पे भी देखने को मिलेगा। फिर हम 40 डिग्री साउदर्न लैटिट्यूड में जाएंगे तो हमको यहाँ पे अफ्रीका में यही क्लाइमेट देखने को मिलेगा, यानी mediterranean climate. और 40 डिग्री साउथ में साउथ अमेरिका में भी हमको ये क्लाइमेट यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे हम ऑस्ट्रेलिया में देखेंगे तो ये हमको ऑस्ट्रेलिया में यहाँ पे साउथ ईस्ट ऑस्ट्रेलिया, इसको हम स्वानलैंड भी बोलते हैं, और इस तरफ साउदर्न ऑस्ट्रेलिया में हमको ये क्लाइमेट देखने को मिलेगा। ये मैंने आपको बता दिया, साउदर्न अमेरिका में भी ये क्लाइमेट देखने को मिलेगा। कहने का मतलब है कि 40 डिग्री नॉर्थ और साउथ लैटिट्यूड में अगर हम जाएंगे तो हमारे ये क्लाइमेट देखने को मिलेंगे। इस फिगर को ही थोड़ा जूम करके आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे ये मेडिटेरेनियन सी है, ये पूरा यहाँ पे ये देखने को मिलेगा क्लाइमेट, यानी कि यहाँ पे जो भी कंट्रीज होंगी, स्पेन, पुर्तगाल, इटली, ग्रीस, तो यहाँ नॉर्थ अफ्रीका की जितनी भी कंट्रीज रहेंगी तो वहाँ पे हमको मोरक्को वगैरह में ये सब क्लाइमेट देखने को मिलेगा।
यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में और यहाँ पे चिली में। तो आगे बढ़ते हैं। तो इनका क्लाइमेट कैसा होगा? तो climate is characterise by clear sky and high temperature. Sky clear रहेगा, टेम्परेचर हाई रहेगा। जो यूनिक प्रॉपर्टी है mediterranean climate की वो है विंटर प्रेसिपिटेशन इन विंटर, यानी कि रेनफॉल इन विंटर। तो समर कैसी रहेंगी? हॉट एंड ड्राई। इसका रीजन क्या होता है मैं आगे स्लाइड में बताऊंगा कि क्यों ऐसा है कि विंटर में यहाँ पे रेनफॉल होती है। Summers are hot and dry and winters are cool and wet. Wet का मतलब है कि वहाँ पे रेनफॉल होगी विंटर में। मीन एनुअल प्रेसिपिटेशन जो होगा वो 35 से 90 सेंटीमीटर रहेगा। टेम्परेचर ऑफ वार्मेस्ट मंथ जो रहेगा वो ग्रेटर देन और इक्वल टू 10 डिग्री सेल्सियस, यानी कि 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे टेम्परेचर नहीं आएगा, इससे ऊपर ही रहेगा। टेम्परेचर ऑफ कोल्डेस्ट मंथ जो होगा वो 18 डिग्री सी से नीचे रहेगा और माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस से ऊपर रहेगा। Climate is not extreme, extreme climate नहीं रहेगा, क्योंकि जब भी कहीं कोई कंटिनेंट है और उसके चारों तरफ कोई वाटर बॉडी है या कोई ओशन है तो वहाँ पे एक्सट्रीम्स नहीं मिलेंगे कंटिनेंट की तरीके से। तो चूँकि मेडिटेरेनियन सी के आसपास की कंट्रीज़ हैं वहाँ पे ये क्लाइमेट मिल रहा है, तो यहाँ पे एक्सट्रीम्स नहीं मिलेंगे, नॉर्मल ही रहेगा। A dry warm summer with offshore traits. तो सबसे पहले हम देखते हैं कि समर के वार्म और ड्राई होने का क्या रीजन है। समर में रेनफॉल नहीं होगी और वार्म रहेंगे। तो in summer the belt of influence of westerly is shifted a little poleward. मैंने आपको बताया है कि जब भी समर आएगी, अब याद करने की कोशिश करिएगा, मैंने आपको बताया है कि जब भी समर आएगी, ये अगर हमारी अर्थ है, ये इक्वेटर है, यहाँ पे मैंने सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट बताई थी और मैंने बताया था कि यहाँ से हमारे ईस्टर्ली चलेंगे और ये जहाँ पे मिलेंगे इसको हम बोलते थे आईटीसीजेड, यानी इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन। और यहाँ पे इसके ऊपर हमारे वेस्टर्लीज रहेंगे और यहाँ से पोल से इस तरफ वापस ईस्टर्लीज चलेंगे। तो ये हमारा प्लेनेटरी विंड सिस्टम था। लेकिन मैंने आपको बताया कि ये हमारा सन है और जब समर सीजन आएगा तो sun north side apparently move करता है, जिससे कि हमारा जो पूरा सिस्टम है ये प्लेनेटरी विंड्स का, ये ऊपर मूव कर जाता है। इससे होगा क्या कि जिस हिस्से में इस समय ईस्टर्ली जा रही थी, अब उस हिस्से से ये ऊपर चूंकि मूव कर गया है तो नीचे वाली जो विंड्स हैं वो इक्वेटर को क्रॉस करके वहाँ से जाएंगे, और जिस हिस्से में वेस्टर्ली का प्रभाव होता था वो वेस्टर्ली ऊपर चली जाएगी और उस हिस्से में अब या उस कंटिनेंट में अब ईस्टर्ली का प्रभाव पड़ेगा। यानी कि अगर यहाँ पे कोई वाटर बॉडीज थी, कोई ओशियन था और वहाँ से वेस्टर्लीज मॉइस्चर लेके जा रही थी किसी कंटिनेंट पे, ये मान लीजिए कोई कंटिनेंट है, लेकिन अब इस वेस्टर्ली के ऊपर शिफ्ट हो जाने से क्या होगा, नीचे वाली जो ईस्टर्ली है, यहाँ पे ईस्टर्ली रही होगी, वो इसका जगह ले लेगी। इससे होगा क्या कि विंड जो है वो पहले ऑन शोर थी, अब ऑफ शोर हो जाएगी। ऑफ शोर का मतलब क्या हो गया कि अब ये किनारे से या तट से या कोस्ट से इस तरफ जाएगी, यानी दूर तरफ जाएगी, यानी अब वहाँ पे मॉइस्चर अवेलेबल नहीं होगी। तो यही सेम सिचुएशन होगी। तो होगा क्या, आप ये देख सकते हैं ये हमारा थर्टी डिग्री लैटिट्यूड है, यहाँ फोर्टी डिग्री लैटिट्यूड दिखाया गया है। तो थर्टी डिग्री लैटिट्यूड के पास आप देख सकते हैं कि नीचे की तरफ क्या जाएंगी, ये हमारे ईस्टर्लीज होंगी, ये हमको पता है, और ऊपर की तरफ क्या जाएंगी, वेस्टर्लीज होंगी। तो ये मेडिटेरेनियन सी का हिस्सा है, यानी थर्टी डिग्री के ऊपर क्या होगा, ये वेस्टर्लीज का हिस्सा या वेस्टर्लीज के प्रभाव में आने वाले कंट्रीज या लैटिट्यूड्स थे। तो आप फिर से देख सकते हैं, तो ये वेस्टर्लीज के प्रभाव में अगर रहते तो जो ओशन बॉडी है वहाँ से ये मॉइस्चर लेके वहाँ पे रेनफॉल करा सकते थे। लेकिन अब क्या होगा, ये समर सीजन आने से पूरा का पूरा प्लेनेटरी विंड सिस्टम जो है वो ऊपर मूव कर जाएगा। इससे होगा क्या कि अभी जो मॉइस्चर ये वेस्टर्लीज ला रहे थे यहाँ पे इस रीजन में, इस रीजन में, तो अब क्या होगा, अब ये ईस्टर्लीज के प्रभाव में आ जाएंगे। ईस्टर्लीज के प्रभाव में आने से क्या हो गया, ये ऑफशोर ट्रेड विंड्स हो गई, यानी अब इनको मॉइस्चर मिलेगा नहीं, जबकि यहाँ पे ड्राइनेस आ जाएगी इस एरिया में। तो इसका मतलब आप समझे कि क्यों यहाँ पे समर जो है वो ड्राई है और वार्म है, ये आप देख सकते हैं। अब हम देखते हैं कि rainfall in winter with onshore westerlies. अभी विंटर में रेनफॉल क्यों होगी, तो आप अगर मेरे पहले के लेक्चर देखे हुए हैं तो आप समझ गए होंगे कि विंटर में अब रेनफॉल क्यों होने वाली है, क्योंकि अब जो सन है वो साउथवर्ड मूव करेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अर्थ है, ये हमारी जीरो डिग्री इक्वेटर है, जो सन है वो अभी साउथवर्ड मूव करेगा। अपरेंटली इसका मूवमेंट साउथवर्ड होगा इन विंटर। इससे होगा क्या कि ये पूरा का पूरा जो प्लेनेटरी विंड सिस्टम होगा वो नीचे मूव करेगा। जो हमारा मेडिटेरेनियन लैंड होगा वो वेस्टर्लीज के प्रभाव में आएगा और वहाँ पे मॉइस्चर अवेलेबल हो जाएगी। तो the Mediterranean lands receive most of the precipitation in winter when the westerlies shift equator ward, क्योंकि जो वेस्टर्लीज है वो नीचे शिफ्ट होके इक्वेटर वार्ड शिफ्ट होंगी, क्योंकि सन का एपरेंट मोशन नीचे की तरफ होगा। In the northern hemisphere the prevailing onshore westerlies bring much cyclonic rain from the Atlantic, यानी अटलांटिक ओशन से मॉइस्चर अवेलेबल हो जाएगी। Winter rain is characteristic feature of Mediterranean climate. तो मैंने आपको बताया कि ये एक यूनिक फीचर है mediterranean climate का, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। The rain comes in heavy showers only on a few days and bright sunny period between them. तो हैवी शावर्स में होती है रेन और उनके बीच में काफ़ी ब्राइट धूप भी निकलेगी, ऐसे दिन भी आते हैं। Though the downpours are infrequent they are often very torrential, काफ़ी मूसलाधार बारिश होगी। And in mountains district destructive floods occur, काफ़ी फ्लड्स भी आती है।
तो local winds in Mediterranean region, ये मैं आपको बता देता हूँ कि कुछ लोकल विंड्स रहती है मेडिटेरेनियन रीजन में, जो मैंने यहाँ पे दिखाई हुई है। यह है शिरोको, ये एक hot and dry dusty wind है। क्यों? क्योंकि ये अफ्रीका के नॉर्दर्न एरिया से यानी कि सहारा डेजर्ट से डस्ट कैरी करके आती है और काफ़ी हॉट और ड्राई होती है। और चूँकि वहाँ की जो डस्ट है वो रेड कलर की रहती है, इसलिए इसको हम ब्लड रेन भी बोलते हैं। इससे मेडिटेरेनियन सी से जो मॉइस्चर ले लेती है और यहाँ पे रेनफॉल कराती है, तो उसमें जो वो रेत होती है रेड कलर की, इसलिए इसको हम ब्लड रेन भी बोलते हैं, जो सिरोको के द्वारा होती है। और भी यहाँ पे हम देख सकते हैं ये वेंडावल, ये लेवेंटर, मिस्ट्रल, यहाँ पे हमारे फ्रांस की रोन घाटी है, रोन वैली, तो वहाँ से ये हमारी मिस्ट्रल आती है। ये एक कोल्ड विंड है। बोरा, एटिसियन, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ग्रेगेल ये इंपॉर्टेंट है, जो ईस्टर्न यूरोप से नॉर्थ ईस्टर्न इटली की तरफ ये ग्रेगेल मूव करती है इस डायरेक्शन से। तो ये हमारा इटली है, ये इटली है, तो ये इटली में ईस्टर्न यूरोप से, जो ऊपर ईस्टर्न यूरोप रहेगा वहाँ से ये इटली में प्रवेश करती है, इसको हम ग्रेगेल बोलते हैं। तो आगे देखते हैं, यहाँ पे एक खमसिन भी है, इसको हम और डिटेल में देखते हैं। तो ये दो मैंने बताए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सिरोको और मिस्ट्रल। इसमें क्या है कि सिरोको जो है एक हॉट ड्राई डस्टी विंड है which originate in the Sahara desert. After crossing the Mediterranean Sea the Sirocco slightly cooled by the absorption of the water vapour. तो जब मेडिटेरेनियन सी को क्रॉस करेगी सहारा मरुस्थल से या सहारा डेजर्ट से, तो ये मॉइस्चर कैरी कर ले जाएगी और वहाँ पर रेनफॉल कराएगी। इट्स स्कॉर्चिंग हीट, काफ़ी ज़्यादा हीट होती है, विदर्स वेजिटेशन एंड क्रॉप, तो वेजिटेशन और क्रॉप्स को काफ़ी नुकसान पहुंचाती है क्योंकि मॉइस्चर को कम कर देती है। This may be blood rain, इसको ब्लड रेन भी बोलते हैं क्योंकि ये रेड डस्ट सहारा डेजर्ट से लेके आती है। मिस्ट्रल क्या है? तो मिस्ट्रल इज एक कोल्ड विंड, जो मैंने आपको बताई। मिस्ट्रल क्या है? ये वाली, ये एक कोल्ड विंड है। From the north rushing down the Rhone valley in violent gust. Rhone नदी फ्रांस में बहती है, तो रोन रिवर की जो वैली बनती है उसको हम रोन वैली कहते हैं। The velocity of mistral is intensified by the funneling effect in the valley between the Alps and the central massif. दो वहाँ पे माउंटेन हमारे पाए जाते हैं, एक एल्प्स और दूसरा सेंट्रल मैसिफ। ये मैं आपको जब मैं पढ़ाऊंगा तो आपको बताऊंगा। तो फनलिंग इफेक्ट यानी उनके बीच की जगह से होकर निकलने से ये काफ़ी तेज भी हो जाती है, है ना। तो फनलिंग, फनलिंग इफेक्ट काम करता है एक, तो इसलिए वेलोसिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है मिस्ट्रल की। और कोल्ड विंड है क्योंकि ये आप समझ सकते हैं ऊपर से आ रही है, ऊपर से आने का मतलब है कि ये कूल रीजन से आ रही है और सिरोको जो है हमारे वो नीचे से आ रही है। तो आप ऐसे इसको आप ऐसे रटेंगे तो आप भूल जाएंगे कि कौन सी कोल्ड है कौन सी वार्म है, लेकिन आपको कॉन्सेप्ट पता रहेगा तो आप इजीली कर पाएंगे। A similar type of cold north easterly wind experienced along the Adriatic coast is called Bora. ये मैंने आपको बोरा बताई थी जो तो ये ये हमारा एड्रियाटिक कोस्ट है, एड्रियाटिक सी है, और ये ईस्टर्न यूरोप से इटली की तरफ नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन से आती है। ट्रेमोंटेन और ग्रेगिल are similar cold winds of the Mediterranean Sea. तो ये भी हमारी कोल्ड विंड रहती हैं। अभी हम लोकल विंड्स जो मैं आपको बता रहा हूँ, इस मैप में आप कई सारी लोकल विंड्स देख सकते हैं। अगर आपको ये मैप याद रहेगा, आपको हर चीज़ ज्योग्राफी में मैप पे ज़रूर देखनी है, तो आपको कैसे भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप वैसे उसका आंसर कर पाएंगे। जैसे यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं तो बस्टर्स, यहाँ पे जोंडा, पंपास जो मैंने आपको अर्जेंटीना में बताए थे इस जगह पे, यहाँ पे पेम्पिरो करके विंड चलेगी, है ना। तो ये जो आपको रेड से दिखाए गए हैं वो हॉट विंड्स रहेंगे और जो ब्लू से दिखाए गए हैं वो कोल्ड विंड है। यहाँ पे हम चिनुक अभी पढ़ेंगे, चिनुक, सेंटा आना, ये हमारे ओरोग्राफिक यानी यहाँ पे रॉकीज के होने के कारण क्या होता है कि चिनुक और सेंटा आना जो है वो जितना रेनफॉल उनको यहाँ से मॉइस्चर कैरी करके लाती हैं वो रॉकीज माउंटेन के इस तरफ करा देती हैं, है ना। और उसके बाद क्या होता है, मैंने आपको बताया कि माउंटेन पे जितना भी ओरोग्राफिक रेनफॉल होना है वो इस रीजन में हो जाता है, और यहाँ पे जो ये है यहाँ पे रेनफॉल हो गया, और यहाँ पे कैटाबेटिक विंड यानी कि वार्म ड्राई विंड डिसेंड करती है और इस एरिया में वार्मनेस लाती है। तो ये चिनुक और जो सेंटा आना है ये रॉकीज के कारण ओरोग्राफिक रेनफॉल करा के दूसरी तरफ हॉट विंड में तब्दील हो जाते हैं। यहाँ पे हमारी ब्लिजर्ड है जो ऊपर से आ रही है तो ये कूल रहेगी। यहाँ पे हमने मिस्ट्रल देखा, ये फोन है स्विट्जरलैंड की, फोन, सिरोको, हरमटन, खमसिम, ये हमारी लू है जो इंडिया में चलती है, सब लोगों को पता ही है। बोरा, काराबुरान, बुरान। तो ये कई सारे विंड है। तो आपको आप देख सकते हैं ये जितने भी कूल विंड है यानी ब्लिजर्ड एक ही डायरेक्शन में, इनको आप देख सकते हैं बोरा, काराबुरान और बुरान, है ना। और नीचे से ये जा रहे हैं जो ट्रॉपिकल रीजन से ऊपर की तरफ, ये हमारे हॉट विंड है, इसको तो पता ही है आपको लू को, है ना। अब उसी लैटिट्यूड में जो यहाँ पे हैं आप ऑस्ट्रेलिया में बस्टर्स देख सकते हैं, आप पेम्पिरो देख सकते हैं। जोंडा के साथ फिर से वही चीज़ होगी कि यहाँ पे ये ओरोग्राफिक रहेगी क्योंकि यहाँ पे एंडीज माउंटेन है, है ना, तो यहाँ पे तो रेनफॉल होगा और दूसरी तरफ ये गर्म होकर नीचे उतरेंगे। तो आपको ये तीनों याद हो सकते हैं क्योंकि ये ओरोग्राफिक या कैटाबेटिक विंड के रूप में नीचे उतरेंगे, तो इसलिए चिनुक, सेंटाना और जोंडा ये क्या है, वार्म विंड का काम करेंगे। तो कोल्ड ड्राई विंड में क्या होगा कि जो मैंने आपको बताया हाई प्रेशर कंडीशन होगी, कहीं भी अगर लो प्रेशर है तो विंड्स ऊपर जाएंगी और हाई प्रेशर पे नीचे डिसेंड होंगी, है ना। और जब ऊपर जाएंगी तब ये इनस्टेबिलिटी की कंडीशन लाती है और रेनफॉल होता है, और नीचे उतरती है तो एंटी साइक्लोनिक कंडीशन बनती है और स्टेबिलिटी की कंडीशन बनती है। ये आपने मेरे शुरुआत के लेक्चर जितने भी देखे होंगे, अगर नहीं देखे हैं तो आप उनको जरूर देखिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो आपको ये समझ में आ रहा होगा। तो high pressure conditions are created in areas situated in high latitudes due to cold weather. तो कोल्ड वेदर जहाँ भी होगा, मैंने आपको बताया है, वहाँ पे हाई प्रेशर कंडीशन पैदा होगी। As a result air start to come down and diverge in different direction, नीचे आएगी और डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में डाइवर्ज करेगी। वैसे ही हमारे cold and dry local winds बनते हैं। ड्राई होंगे क्योंकि नीचे डिसेंड करने वाली जो एयर रहेगी उसमें मॉइस्चर होता नहीं है, तो cold and dry local winds बनेंगे। तो साइबेरिया में एंटीसाइक्लोनिक विंड्स बनेगी और हमने देखा कि साइबेरिया में ऊपर से काला बुरान बुरान ये सब हमारे नीचे उतरते हैं मिड लैटिट्यूड के रीजन पे, है ना। आगे देखते हैं, तो ये कोल्ड विंड के एग्जाम्पल हैं, ये आपको देखने हैं, जैसे मिस्ट्रल यूरोप का, बोरा ईस्टर्न यूरोप, ब्लिजर्ड यूएसए कनाडा में, पैम्पीरो अर्जेंटीना के पंपास में मैंने आपको बताया। तो ये स्लाइड मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। साउदर्न बस्टर्स जो मैंने आपको बताया ऑस्ट्रेलिया में। अब हम देखते हैं वार्म लोकल विंड्स। तो लोकल विंड्स क्यों बनेंगे? जब लो प्रेशर कंडीशन क्रिएट होगी तो वार्म लोकल विंड्स क्रिएट होंगे। तो इसमें हमारे लू हो गया जो इंडिया में है, सिरोको मैंने आपको बता दिया, खमसिन इजिप्ट का, और Harmattan Sahara desert to Gulf of Guinea, Sahara desert to Gulf of Guinea. आगे देखते हैं, ये मैंने आपको जो बताया था अभी कि जो ओरोग्राफिक रेनफॉल होता है और दूसरी तरफ जो कैटाबेटिक विंड जाती है या वार्म और ड्राई विंड जाती है, तो उसका एग्जाम्पल मैंने आपको बताया चिनुक, फोन, जोंडा और सेंटाना। तो मैंने आपको बताया चिनुक रॉकीज के कारण और फोन एल्प्स के कारण। फोन मैंने आपको बताया स्विट्जरलैंड में रहती है और स्विट्जरलैंड में एल्प्स आएंगे, फ्रांस और स्विट्जरलैंड में जो इनका एक्सटेंशन रहता है एल्प्स माउंटेन का, तो फोन सिमिलर विंड है कि माउंटेन के एक तरफ तो ये रेनफॉल कराएगी और दूसरी तरफ as a warm and dry wind descend होगी। जोंडा अर्जेंटीना और उरुग्वे में एंडीज के कारण, जो मैंने आपको फिगर दिखाया था जोंडा के लिए, फिर से देखिएगा, ये यहाँ पे हमारे उरुग्वे, पराग्वे और अर्जेंटीना है, है ना, ये ब्राज़ील है, कोलंबिया, इक्वाडोर, पेरू, यहाँ पे चिली। तो ये आपको मैप जब कराएंगे तो आपको सब पता चल जाएगा। बाकी आप धीरे धीरे इसको देख, अपने आप से भी देखते रहिए। तो ये मैंने आपको बताया सेंटा आना, ये कैलिफोर्निया रीजन में और सेंटा आना माउंटेन्स पे, तो ये आप देख सकते हैं। अब हम देखते हैं यहाँ का वेजिटेशन, यानी mediterranean climate की हम बात कर रहे हैं, यानी कि सी एस, यानी कि समर ड्राई। तो विंटर में हमारे रेनफॉल होगा। तो trees with small broad leaves are widely spaced and never very tall, और टाल नहीं मिलेंगे, है ना, स्मॉल ब्रॉड लीव्स यानी कि छोटी पत्तियां होंगी और चौड़ी पत्तियां होंगी। The absence of shade is a distinct feature of Mediterranean lands. तो एब्सेंस रहेगा शेड का, है ना, छायादार नहीं मिलेंगे। आप ये फिगर देख सकते हैं, ये mediterranean climate के हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो ट्रीज हैं बहुत लंबे नहीं है, है ना, वाइडली स्पेस्ड है, है ना, बहुत घने नहीं है।
और जो छाया है वो भी इतनी नहीं है। Plants are in continuous struggle against heat dry air, क्योंकि हमको पता है समर ड्राई होने वाली है तो स्ट्रगल करते रहेंगे हीट से, ड्राई एयर से, एक्सेसिव इवापोरेशन से एंड प्रोलॉन्ग ड्रॉट से। तो सूखा भी पड़ेगा क्योंकि समर ड्राई है। तो जीरो फाइटिक टाइप के जो मैंने आपको डेजर्ट पढ़ा रहा था तो बताया था जीरो फाइटिक टाइप के ड्रॉट रेजिस्टेंट या ड्रॉट टॉलरेंट यहाँ के ट्रीज या वेजिटेशन रहेगी। तो मेडिटेरेनियन एवरग्रीन फॉरेस्ट की अगर हम बात करते हैं, है ना, तो एवरग्रीन ओक्स मिलेंगे, ये हमने आपको दिखाया ओक का ट्री है। द ट्रीज आर स्टंटेड, छोटे रहेंगे, स्टंट का मतलब छोटे रहेंगे। द मैसिव ट्रंक, ट्रंक बड़ा रहेगा, है ना। Small leathery leaves, leathery leaves रहेंगी क्योंकि समर ड्राई है इसलिए लेदरी लीव्स रहेंगी। और वाइड स्प्रेडिंग रूट सिस्टम, जो रूट सिस्टम रहेगा काफ़ी स्प्रेड टाइप का रहेगा क्योंकि इनको विंटर में जो रेनफॉल हुई वहाँ से मॉइस्चर को कलेक्ट करके रखना है समर के लिए। The cork oaks, cork oaks करके एक पेड़ रहेगा, उससे हम क्या बनाते हैं, जो वाइन बॉटल है उसकी कॉर्क बनाते हैं, है ना, जो बॉटल के ऊपर कॉर्क लगाई जाती है। In Australia the eucalyptus forest replace the evergreen oak. Australia में यूकेलिप्टस फॉरेस्ट लगाए गए हैं एवरग्रीन ओक की जगह। जायंट रेडवुड एक टिपिकल कैलिफोर्नियन ट्री है, मैं आपको दिखाऊंगा, वो काफ़ी जायंट रहता है, कैलिफोर्नियन ट्री है, वो टिपिकल कैलिफोर्निया में मिलता है, रेडवुड बोलते हैं। ये आप देख सकते, ये नहीं, ये तो हमारा क्या है, ये कॉर्क ओक है। यहाँ से जो हमारी छाल है इसको निकाल के कॉर्क बनाई जाती है वाइन बोतल वगैरह की, और जो भी लैब वगैरह में कॉर्क बनती है तो वो उसके लिए ये कॉर्क ओक का पेड़ है। और ये हम देख सकते हैं, ये देखिए redwood Californian, typical Californian tree है, यहाँ से देख सकते हैं आप गाड़ी निकल रही है, है ना, तो कितना बड़ा ये इसका ये ट्रंक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम देखते हैं एवरग्रीन कोनिफेरस ट्रीज। तो कोनिफेरस ट्रीज मैंने आपको बताया था कैसे रहेंगे, ये इस टाइप के रहते हैं, है ना। These include the various kinds of pines, firs, cedars, cypress. जब भी कोनिफर ट्री बोला जाएगा तो आपको ये चार तो याद रखना ही है, pine, fir, cedar, cypress, which have evergreen needle shaped leaves and tall straight trunks. तो नीडल शेप्ड ट्रीज रहती है, मैं आपको एक फिगर दिखाऊंगा जिसमें कई सारे कोनिफेरस ट्रीज के लीव्स दिखाऊंगा अभी। तो मेडिटेरेनियन बुशेस एंड श्रब्स, तो झाड़ियाँ भी रहेंगी। This is perhaps the most predominant type of Mediterranean vegetation. तो एवरग्रीन वगैरह जितने भी हैं वो तो कम ही मिलेंगे क्योंकि समर ड्राई होने वाली है। तो सबसे ज़्यादा प्रीडोमिनेंस किसका रहेगा, झाड़ियों वगैरह का सबसे ज़्यादा डोमिनेंस रहेगा। Grass condition in Mediterranean do not suit grass. तो ग्रास हमने देखा था, ग्रासलैंड जो देखे थे, सवाना के देखे थे, स्टेपे के देखे थे, वहाँ पे कंडीशन ज़्यादा सूट करती थी ग्रास के लिए, because most of the rain comes in cool season when growth is slow, है ना, क्योंकि मेडिटेरेनियन रीजन में जो रेन है वो ज़्यादातर कूल सीजन में आ रही है, इसलिए ग्रोथ स्लो होती है, तो इसलिए ये सूट नहीं करते ग्रास के ग्रोथ के लिए। Even if grass do survive they are wiry. अगर होती भी है ग्रास तो कैसी वायरी होती है, लीन, टफ, है ना, बंची, जो कि जानवरों के खाने के लिए, एनिमल रैंचिंग के लिए ज़्यादा अच्छी नहीं है, है ना। तो अगर हम कैटल रियरिंग की या पशुपालन की बात करें तो वो मेडिटेरेनियन में ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है।
अब हम देखते हैं एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर कैसा है, तो ऑर्चर्ड फार्मिंग। ऑर्चर्ड होते हैं जो बाग लगाते हैं ना, जहाँ पे नट्स वगैरह है और सिट्रस फ्रूट्स वगैरह हैं, उनका ज़्यादा उत्पादन किया जाता है, तो ऑर्चर्ड फार्मिंग बोलते हैं। तो Mediterranean lands are also known as world's orchard land. तो अगर क्वेश्चन आ जाए मल्टीपल चॉइस में तो वर्ल्ड्स ऑर्चर्ड लैंड किसको बोलेंगे, मेडिटेरेनियन लैंड्स को, है ना। या बोला जाए कि वर्ल्ड्स ऑर्चर्ड लैंड इसमें, इनमें से किस क्लाइमेट में मिलेगा, तो आपको आंसर करना है सी एस यानी कि mediterranean climate. तो the Mediterranean lands account for 70% of world's export of citrus fruit. तो ये सबसे यूनिक फीचर है मेडिटेरेनियन लैंड का कि यहाँ के ज़्यादातर जितने भी देश हैं वो किसका प्रोडक्शन करते हैं, सिट्रस फ्रूट, जैसे हमारे ऑरेंज वगैरह हो गए, है ना, सिट्रस जो फ्रूट फ्रूट रहते हैं उनका प्रोडक्शन होता है। ऑलिव्स, ऑलिव्स आप देख सकते हैं ज़्यादातर मेडिटेरेनियन जितने भी कंट्रीज़ हैं, जो ऑलिव ऑयल हम लोग लेते हैं, कई टाइप के ऑलिव, ऑलिव ऑयल आते हैं, तो वो पूरा एक्सपोर्ट होता है वही मेडिटेरेनियन कंट्रीज से। ऑलिव यानी कि जैतून, जैतून का जो तेल बोलते हैं। The olive tree is probably the most typical of all Mediterranean cultivated vegetation. A wide range of citrus fruit जैसे कि orange, lemon, lime, citrons, grapefruit, ये सब वहाँ के फ्रूट्स हैं, जितने भी सिट्रस फ्रूट्स मिलेंगे। तो मेडिटेरेनियन में हमको कई बातें हैं जो बिल्कुल हमको दिमाग में रहनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है मेडिटेरेनियन, mediterranean climate. कोई सिट्रस फ्रूट्स हो गया है ना, जैसे विंटर में ही रेनफॉल होने वाली है, ऑर्चर्ड लैंड बोलते हैं, है ना, ऑलिव्स वगैरह हैं। तो besides citrus fruits, nut trees जैसे कि चेस्टनट, वॉलनट, आलमंड, ये सब बहुत ज़्यादा वहाँ पे प्रोडक्शन होता है। Fruit trees have long roots. Long root मैंने आपको बता दिया क्योंकि वाटर चाहिए इनको समर में भी, है ना, इसलिए लॉन्ग रूट रखते हैं। थिक लेदरी स्किन रहती है क्योंकि ज़्यादा से ट्रांसपिरेशन इनका ना हो पाए। लॉन्ग सनी समर रहती है, इसलिए फ्रूट जो है अच्छे से राइप हो जाते हैं और हार्वेस्ट किए जाते हैं। अब हम देखते हैं crop cultivation and sheep rearing. तो wheat is the leading food crop, है ना, गेहूं होगा। बर्ली यानी बाजरा is the next most popular cereal. The mountain pastures with their cooler climate support a few sheep, goat and sometime cattle. जब माउंटेन्स की बात करेंगे हम तो वहाँ पे कूलर क्लाइमेट होगा और वो सपोर्ट करेंगे शीप, गोट्स और कैटल्स रियरिंग या पशुपालन का। तो ट्रांसह्यूमन्स यानी ट्रांसह्यूमन्स हम बोलते हैं कि जब सीजनली जो लोग एक जगह से हिल से दूसरी जगह पे जाते हैं, मूवमेंट करते हैं, तो वो भी प्रैक्टिस होता है। वाइन प्रोडक्शन ये एक बड़ा यूनिक फीचर है इस रीजन का। तो विटिकल्चर यानी जो अंगूरों की खेती होती है, बाय ट्रेडिशन है मेडिटेरियन ऑक्यूपेशन, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वाइन का प्रोडक्शन होता है, है ना। तो मेडिटेरेनियन रीजन जो आप सुने होंगे शैम्पेन वगैरह, तो ये तो Mediterranean regions account for three quarters of world's production of wine. तो मेडिटेरेनियन रीजन, जो मेडिटेरेनियन रीजन है वहाँ पे थ्री क्वार्टर ऑफ वर्ल्ड का प्रोडक्शन होता है वाइन्स का, क्योंकि वहाँ पे सारे सिट्रस फ्रूट्स मिलने वाले हैं तो वहाँ पे वाइन का प्रोडक्शन भी काफ़ी ज़्यादा होता है। Some 85% of grape produce into wine, तो 85% ग्रेप्स तो वाइन में ही बनाने में जाता है। इकॉनमी की बात करते हैं तो regions are net exporter of citric fruit, ये तो हमें पता ही चल गया कि सिट्रस फ्रूट होता है तो नेट एक्सपोर्टर है, और इम्पोर्टर रहेंगे डेयरी प्रोडक्ट्स के, क्योंकि वहाँ पे घास वगैरह हमने देखी है उतनी अच्छी नहीं है, तो वहाँ पे रियरिंग और रैंचिंग का काम अच्छा नहीं हो पाता है, तो नेट इम्पोर्टर रहेंगे डेयरी प्रोडक्ट्स के। तो देख रहे हैं आप कि अगर आप क्लाइमेटोलॉजी में सारे कॉन्सेप्ट जानते हैं तो आपको ये नहीं भी पता होगा तो आप आसानी से बता सकते हैं कि वहाँ पे क्या होने वाला है, इकॉनमी कैसी रहेगी। क्लियर स्काई रहेगा समर में और गुड लैंडस्केप रहेगा जो टूरिज्म को बढ़ावा देगा। A lot of Indian songs are shot here, Bollywood के तमाम सॉन्ग्स ऐसे हैं कि वो वहीं पे शॉट किए जाते हैं। तो European Mediterranean has many ancient cities and are famous for their health and pleasure resorts, काफ़ी अच्छे रिसोर्ट्स वगैरह वहाँ पे मिलते हैं। तो अभी हमने देखा मेडिटेरेनियन यानी सी एस, अब हम लोग देखते हैं ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल। तो warm temperate eastern margin climate यानी कि सी एफ ए। तो अभी आप देख सकते हैं कि एफ का मतलब हमारा हो गया नो ड्राई सीजन यानी full year rain, a hot summer, तो ये हमारा हो गया C F A. It is also known as humid subtropical climate, तो ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट भी इसको हम बोलते हैं। This type of climate is found between 20 degree to 35 degree north and south, यानी कि हम बहुत ज़्यादा मिड Latitudes पे भी नहीं जा रहे हैं, अभी सब ट्रॉपिकल रीजन की ही बात कर रहे हैं, है ना। तो 20 डिग्री से 35 degree north and south latitude यानी कि ट्रॉपिक्स के पास का ही एरिया हो गया। यानी हम बात कर रहे हैं वार्म टेम्परेट Latitudes की या सब ट्रॉपिक्स कह सकते हैं, है ना। जीरो डिग्री इक्वेटर, उसके ऊपर हमारा हो गया ट्रॉपिक्स, और 30 डिग्री तक या कभी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न तक, तो लगभग हम बोलते हैं कि ये हमारे ट्रॉपिकल जोन रहते हैं और इसके ऊपर हमारा सब ट्रॉपिक रहेगा। Hence it is also known as humid subtropical climate on the east coast in both hemisphere. तो हम अगले फिगर में देखते हैं, इस मैप में आपको समझ में आएगा कि हम क्या बात कर रहे हैं। तो मान लो हमारी जीरो डिग्री, जीरो डिग्री ये जा रही है, है ना। तो ये हम बात कर रहे हैं यहाँ पे हमारे और यहाँ पे, है ना। तो मैं हाईलाइट करके दिखाता हूँ आपको, ये देखिए। तो ये रीजन जो हो गया यानी ईस्टर्न साइड ऑफ कंटिनेंट, तो ये हमारा यहाँ पे मिलेगा, ये जो मैंने ग्रीन कर रखा है। और ये देखिए ये जापान है, ये चाइना है, इस साइड मिलेगा। और अगर हम उसी लैटिट्यूड पे साउदर्न हेमिस्फीयर में देखेंगे तो ये हमारा है, और ये और ये, यानी यहाँ हम इतने एरिया को, जो कि हमारा है मैक्सिको का एरिया, और यहाँ पे हमारी गल्फ ऑफ मैक्सिको है, तो इसको हम बोलते हैं गल्फ टाइप। देखिए हमारा ये है तो warm temperate eastern margin climate है ना। वार्म टेम्परेट मैंने आपको बोला है कि टेम्परेट पे भी सब ट्रॉपिकल एरिया से मिल रहा है, तो ह्यूमिड रहेगा, वार्म रहेगा। तो वार्म टेम्परेट सब ट्रॉपिकल या warm temperate eastern margin climate है, ईस्टर्न साइड ऑफ कंटिनेंट के मिलेगा। लेकिन इसमें भी कई वेराइटी है, जैसे इस वाले को हम बोलेंगे गल्फ टाइप, है ना, इसको बोलेंगे गल्फ टाइप क्योंकि गल्फ ऑफ मैक्सिको है इसलिए gulf type climate बोलेंगे। थोड़ा वेरिएशन है, है ना, इसलिए इनको हमने अलग अलग नाम दिए हैं। तो टोटल हम इनको तीन भाग में बांटेंगे। दूसरा होगा चाइना टाइप, जो कि हमारे मिलेगा चाइना में, है ना, यहाँ जापान है, ये हमारा पूरा जापान है, तो साउदर्न जापान की बात करें तो वहाँ पे मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं साउथ कोरिया है, ये हमारा साउथ कोरिया है, यहाँ भी मिलेगा। तो उतने हिस्से में ये ये मिलेगा, है ना, जितना मैंने हाईलाइट किया है। और नीचे आते हैं हम तो यहाँ पे हमारा साउथ अफ्रीका का नेटाल प्रोविंस है ये, तो यहाँ पे हमारे मिलेगा नेटाल टाइप, है ना। इस जगह मैंने आपको बताया था पिछले स्लाइड्स में कि ये हमारा मिल रहा था जो हमने पढ़ा था मेडिटेरेनियन, है ना, जो मैन कहाँ था हमारा मेडिटेरेनियन यहाँ पे, और उसी लैटिट्यूड में अगर हम साउथ, उसी लैटिट्यूड में अगर हम साउदर्न रीजन में जाते थे तो यहाँ पे हमारा मेडिटेरेनियन का प्रभाव मिलता था अफ्रीका में भी, है ना, वैसा ही क्लाइमेट जैसा कि मेडिटेरेनियन का होता था, है ना। लेकिन वो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है वो, इसलिए मैंने आपको नहीं बताया। मैन हमारा मेडिटेरेनियन है तो वो यहीं का है, है ना। लेकिन अभी हम जो इसका बात कर रहे हैं ना, C F A, C F A climate, यानी कि इसमें हमारे तीन पार्ट रहेंगे, गल्फ टाइप, चाइना टाइप और दूसरा जो नटाल प्रोविंस है अफ्रीका के, उसके नाम पे रखा गया है नेटाल टाइप। और इसी लैटिट्यूड में नेटाल टाइप यहाँ भी मिलेगा हमारा, कहाँ पे, ये हमारा पराग्वे और ये अर्जेंटीना है, जो पंपीरो दिखाई गई है, जो पंपास जो है घास के मैदान अर्जेंटीना के, वहाँ पे चलती है। और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में नेटाल टाइप, है ना। तो अब हम आगे देखते हैं, तो ये हमारे तीन पार्ट में warm temperate eastern margin climate बांटा गया है। तो पहला तो ये हमने आपको दिखाया है टेम्परेट मानसून, या ये हमारा चाइना है। पहला तो हमने आपको जो दिखाया है ये चाइना है, तो चाइना के नाम पे ये पड़ा हुआ है टेम्परेट मानसून क्लाइमेट और china type climate, है ना। china type climate का मतलब है कि चाइना में भी मिलेगा और बगल में जापान है तो जापान के साउदर्न रीजन में भी मिलेगा। gulf type climate यानी जो मैक्सिको का मैंने आपको दिखाया, तो वहाँ पे gulf type gulf type climate मिलेगा। और साउथ अफ्रीका की बात करते हैं तो natal type climate देखने को मिलेगा। तो china type climate, तो इसको हम बोलते हैं टेम्परेट मानसून, है ना। हमने पढ़ा है इंडिया में ट्रॉपिकल मानसून, है ना, ट्रॉपिकल कंट्री है इंडिया, तो ट्रॉपिकल मानसून हमने पढ़ा है। लेकिन चाइना टाइप जो ये हम पढ़ रहे हैं warm temperate eastern margin climate, इसमें अगर हम china type climate की बात करें तो ये अलग क्यों है? क्योंकि यहाँ पे टेम्परेट रीजन में हो, होने के बाद भी यहाँ पे मानसून कंडीशन रहती है, यानी रिवर्सल ऑफ विंड्स, है ना, जैसा कि हमने इंडिया में ट्रॉपिकल मानसून में पढ़ा है, तो टेम्परेट मानसून भी कहते हैं china type climate को। तो most of China and southern Japan, वहाँ पे ये क्लाइमेट पाया जाएगा। तो अलग अलग दो क्लाइमेट हम पढ़ेंगे, समर और विंटर, कि समर में कैसे रहेगा और विंटर में कैसे रहेगा। तो समर में चूंकि इंटेंस हीटिंग होगी विद इन इंटीरियर, जो तिब्बत का रीजन है या डेजर्ट रीजन है, मैं आपको, मैंने आपको बताया गोबी डेजर्ट वगैरह है, चाइना के अंदर का जो कंटिनेंटल एरिया है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंटेंस हीटिंग होगी, है ना। Sets up a region of low pressure, उससे होगा क्या कि लो प्रेशर का रीजन बनेगा। लो प्रेशर का रीजन बनेगा तो क्या होगा कि जो पैसिफिक ओशन रहेगा, इस फिगर में आप फिर से देख सकते हैं, ये हमारा चाइना है मान लो, और ये यहाँ पे ओशन है, तो यहाँ पे अगर बहुत ज़्यादा हीटिंग के कारण क्या होगा, लो प्रेशर क्रिएट होगा, और हाई से लो की तरफ, यानी कि जो पैसिफिक ओशन है वहाँ से यहाँ पे हवाएं चलेंगी, है ना। तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि intense heating within interior sets up a region of low pressure in summer attracting tropical Pacific air stream. तो ट्रॉपिकल जो रीजन है पैसिफिक ओशन का, वहाँ से साउथ ईस्ट डायरेक्शन में मानसून चलेगा, है ना, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में मानसून चलेगा, तो चाइना में वहाँ से फिर बारिश आएगी। लेकिन ये उतना सडनली बस्ट नहीं होगा जितना कि जब मानसून इंडिया में या ट्रॉपिकल मानसून जो होता है उतना सडनली बस्ट नहीं होगा, है ना। तो monsoon does not burst as suddenly nor pour as heavily as in India, है ना। तो यहाँ पे क्या आते हैं, मैंने आपको बताया था जब मैंने आपको ट्रॉपिकल और टेम्परेट साइक्लोन्स वाले लेक्चर लिए थे, तो इनको हम बोलते हैं टाइफून्स। यहाँ पे जो साइक्लोन्स आते हैं उनको हम टाइफून्स बोलते हैं। कब आते हैं? लेट समर में, जुलाई से सितंबर में, है ना। विंटर सीजन की बात करते हैं। In winter there is intense pressure over Siberia. तो विंटर में क्या होगा, चाइना के ऊपर रसिया है, रसिया का जो ऊपर का एरिया है साइबेरिया, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कूलिंग रहेगी, उससे क्या होगा, बहुत ज़्यादा प्रेशर क्रिएट होगा, है ना, वहाँ पे हाई प्रेशर का रीजन बनेगा। उससे क्या होगा, and the continental polar air stream flows outward. तो उससे जो कंटिनेंट का पोलर एयर मास, मास है, मैंने आपको बताया था एयर मासेस के बारे में बता चुका हूँ, तो कंटिनेंटल पोलर एयर मास है वो वहाँ से आउटवर्ड फ्लो होगा। ये सीधी सी बात है कि यहाँ पे हाई प्रेशर अगर क्रिएट होगा, इसका मतलब है कि एयर नीचे डिसेंड हो रही है और एंटी साइक्लोनिक कंडीशन बनेगी, एयर आउटवर्ड फ्लो करेगी, तो ये चाइना तक आएगी, है ना। तो वो कैसी एयर होगी, कोल्ड एयर मास है, है ना, पोल तरफ से आ रहा है, तो उससे होगा क्या, नॉर्थ वेस्ट मानसून आएगा चाइना में, है ना, इस तरफ से।
ये आपका नॉर्थ वेस्ट मानसून आएगा। यहाँ पे हमारा चाइना है, ऊपर से नॉर्थ वेस्ट मानसून के तरीके से ये हवाएं आएंगी। बहुत ही कोल्ड होंगी, ड्राई होंगी, क्योंकि कहीं से मॉइस्चर तो मिला नहीं, थोड़ी बहुत रेन होगी, but considerable snow on the windward slope. लेकिन उनमें रेनफॉल में क्या होगा, ज़्यादातर स्नो प्रेसिपिटेशन होगा, है ना, वो भी विंडवार्ड स्लोप पे होगा, यानी कि जो अपलैंड होगा उसके एक तरफ स्नोफॉल वगैरह देखने को मिलेगा। तो ये हमारा था टेम्परेट मानसून और China type climate warm temperate eastern margin में। अब दूसरा हम देखते हैं गल्फ टाइप, जो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे गल्फ ऑफ मैक्सिको है और ये नॉर्थ अमेरिका का पार्ट है, मैक्सिको वगैरह, तो वहाँ पे हमारा मिलता है गल्फ ऑफ मैक्सिको। तो यहाँ पे क्या रहेगा कि जो मानसूनल करेक्टरिस्टिक है वो कम इंटेंस रहेगी, है ना, एज़ कंपेयर टू चाइना, है ना। जैसे चाइना टाइप में हमने देखा जो टेम्परेट मानसून टाइप का क्लाइमेट हो रहा था उतना इंटेंस नहीं रहेगा। वैसे अगर हम बोलें तो सबसे ज़्यादा इंटेंस क्या है, वो ट्रॉपिकल मानसून टाइप है जो कि इंडिया में है, है ना, उससे कम है हमारा temperate monsoon type climate in China, है ना। और उससे भी कम अगर हम बात करते हैं तो ये है हमारा, ये भी टेम्परेट मानसून टाइप रहेगा लेकिन चाइना से कम इंटेंस रहेगा। There is no complete seasonal wind reversal, यहाँ पे कंप्लीट सीजनल विंड रिवर्सल नहीं अकर होता है। जैसे कि हमने चाइना में देखा, मानसून की हम जब भी बात करते हैं तो विंड रिवर्सल की बात करते हैं। तो चाइना में अभी हमने देखा कि पहले तो साउथ ईस्ट से आ रही थी विंड्स जो कि मॉइस्चर कैरी करके ले जा रही थी, बाद में हमने देखा साइबेरिया तरफ से नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन से विंड मूव हो रही थी। तो यहाँ पे हम अगर गल्फ टाइप क्लाइमेट की बात करते हैं तो यहाँ पे कंप्लीट सीजनल विंड रिवर्सल नहीं हो पाता है। हरिकेन्स आते हैं, ये मैंने आपको बताया था पहले भी, यहाँ पे हरिकेन आएंगे, जैसे वहाँ पे टाइफून आ रहे थे, है ना, साइक्लोन्स का नाम यहाँ पे हरिकेन होता है। नेटाल टाइप की बात करते हैं तो ये ऑस्ट्रेलिया रीजन, नेटाल जो प्रोविंस है वो साउथ अफ्रीका में है, ये वाला, है ना, ये हमारा साउथ अफ्रीकन रीजन है, उसका एक नेटाल प्रोविंस है, यहाँ पे हमारे नेटाल टाइप क्लाइमेट देखने को मिलता है और ये ऑस्ट्रेलिया में भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ऑस्ट्रेलिया का न्यू साउथ वेल्स है ना, नटाल जो साउथ अफ्रीका का है, और पराना उरुग्वे बेसिन है साउथ अमेरिका का, है ना, ये आप देख सकते हैं, ये साउथ अमेरिका का उरुग्वे और ये ऊपर पराग्वे, है ना, और ये पराना रिवर है, है ना, ये पराना रिवर है। तो पराना, उरुग्वे और पराग्वे बेसिन जो है वो साउथ अमेरिका का, यहाँ पे हमारा नटाल टाइप देखने को मिलेगा। अभी नटाल टाइप में एक अलग चीज़ होती है, यहाँ पे मानसून टाइप का नहीं होगा, ये डिफरेंट होगा चाइना टाइप से। क्यों? क्योंकि ये छोटा सा रीजन है, है ना, ये हमारा साउथ अफ्रीका है मान लो, यहाँ पे ऐसे, ये यहाँ पे साउथ अफ्रीका मिल रहा है, तो नैरो लैंड मास है, है ना, यहाँ भी ओशन है, यहाँ भी ओशन है, तो इसलिए एक बार यहाँ से एक बार यहाँ से, तो पूरे समय यहाँ पे मरीन क्लाइमेट देखने को मिलता है, है ना। तो narrowness of the continent and the dominance of maritime influence eliminate the monsoonal element. तो मानसून एलिमेंट यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है, कंप्लीट रिवर्सल ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पे जो रेनफॉल रहेगी तो पूरे साल भर होती रहती है, है ना, ऑनशोर ट्रेड विंड्स चलती रहती हैं। तो क्लाइमेट एंड फीचर्स की बात करते हैं। अगर हम चाइना टाइप की बात करते हैं तो टेम्परेट मानसूनल है ना, गल्फ टाइप की बात करते हैं तो स्लाइट मानसूनल, और अगर नटाल टाइप की बात करते हैं तो नॉन मानसूनल। हमने ये जितने भी पढ़े हैं हमने पढ़े हैं warm temperate eastern margin, eastern margin में ही मिले हैं कंटिनेंट्स के, और 30 डिग्री से 40 डिग्री के बीच ही पढ़े हैं, या बोलें कि 25 डिग्री से 30 डिग्री 35 डिग्री तक ही पढ़े हैं। और उसमें भी हमने तीन टाइप पढ़े, चाइना टाइप, गल्फ टाइप और नटाल टाइप। इन तीनों टाइप में भी अगर हम बात करते हैं तो चाइना टाइप थोड़ा डिफरेंट है, है ना भाई। हमने अगर तीन अलग नाम दिए हैं तो कुछ तो डिफरेंट होगा, बस इतना सा ही डिफरेंट है कि ये टेम्परेट मानसूनल है, कंप्लीट रिवर्सल रहता है, गल्फ टाइप में स्लाइट मानसूनल है और नटाल टाइप में नॉन मानसूनल है, है ना। Climate characterised by warm moist summer and cool dry winter, है ना। ये हमको पता है कि जो समर रहेगी तो वार्म मॉइस्ट समर रहेगी, है ना, और क्योंकि समर में इंटेंस हीटिंग चाइना से याद याद रखिएगा, तो इंटेंस हीटिंग रहेगी, मॉइस्चर कैरिंग जो विंड्स हैं वो वहाँ पे रेनफॉल कराएगी, और जो विंटर रहेगी वो कूल रहेगी और ड्राई रहेगी, क्योंकि जो चाइना का मानसूनल टाइप है वहाँ भी हमने आपको बताया कि जो विंड्स आ रही हैं वो साइबेरिया से आ रही हैं, उनके पास मॉइस्चर नहीं है, क्योंकि वहाँ पे कोई ओशन थोड़ी ना पड़ रहा है, साइबेरिया से जो आ रही है विंड्स, है ना, तो वो केवल स्नो प्रेसिपिटेशन होता है, वो भी विंडवार्ड साइड ऑफ माउंटेन्स। तो हम याद रख सकते हैं कि जो वार्म मॉइस्ट समर रहेगी और कूल ड्राई विंटर विंटर रहेगी, है ना। टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन ये हमको देखना है। तो टेम्परेचर की बात हम करते हैं तो 4 degree C and 25 degree C, इनके बीच टेम्परेचर रहेगा जो मीन मंथली टेम्परेचर रहेगा, है ना। और मैरीटाइम इन्फ्लुएंस से ये थोड़ा मॉडिफाई भी होते रहेगा। Occasionally the penetration of cold air polar vortex, मैंने आपको बताया कि ना कोल्ड एयर मास अगर पेनिट्रेट कर जाएगा, मैंने आपको पोलर वोर्टेक्स पढ़ाए हुए हैं, तो पोलर वोर्टेक्स जब भी लो प्रेशर क्रिएट होगा तो वो नीचे मिएंडर करके नीचे पेनिट्रेट कर सकता है, है ना। तो from the continental interiors may bring down the temperature to freezing point, तो टेम्परेचर काफ़ी नीचे चला जाएगा। Though frost are rare they occasionally occur in the colder interior, और फ्रॉस्ट रेयर है लेकिन फ्रॉस्ट अकर होते हैं। प्रेसिपिटेशन की बात करें तो rainfall is more than moderate, moderate से ज़्यादा होता है, anything between 60 centimetre to 150 centimetre rainfall होता है, है ना। और जहाँ पे रेनफॉल ज़्यादा होगा वहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा मिलेगी, तो वेरी डेंसली पॉपुलेटेड है, है ना। Fairly uniform distribution of rainfall throughout the year, है ना। In summer the regions are under the influence of moist maritime air flow from the subtropical anticyclonic cell. तो तो टाइफून्स एंड हरिकेन्स ये मैंने आपको बता दिए।
वेजिटेशन की बात करते हैं तो काफ़ी लग्जरियंट वेजिटेशन देखने को मिलेगा क्योंकि रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूटेड है ऑल ईयर, है ना। The lowlands carry both evergreen broadleaf forest and deciduous trees, है ना। तो डेसिडुअस ट्रीज भी मिलेंगे, है ना, जो हार्डवुड रहेगी उसकी, और एवरग्रीन ट्री भी मिलेंगे। On the highland are various species of conifers, जैसे कि पाइन, साइप्रस जो कॉनिफर्स होते हैं उनकी सॉफ्टवुड देखने को मिलेगी। Perennial plant growth is not checked by either a dry season और कोल्ड सीजन, है ना। तो perennial plant growth is not checked, तो पेरेनियल, पेरेनियल का मतलब हो गया कि हमेशा कभी रुकने ना वाला, मतलब साल भर चलने वाला, है ना। तो पेरेनियल प्लांट ग्रोथ क्या हो गया, is not checked by either a dry season और कोल्ड सीजन, तो पेरेनियल प्लांट ग्रोथ रहेगी यहाँ पे। टिम्बर की बात करते हैं जो फर्नीचर के लिए लकड़ी का, तो the forest of China and southern Japan are also have considerable economic value and include oak और कैम्फर, इनके ट्रीज मिलेंगे जिसकी टिम्बर यूज होगी एज ए फर्नीचर, है ना। South eastern Brazil, eastern Paraguay, north eastern Argentina है पराना पाइन, है ना, पराना पाइन क्योंकि पराना रिवर रहती है वहाँ। एंड द क्वेब्राचो, क्वेब्राचो एक्स ब्रेकर भी बोलते हैं, बहुत ही हार्ड वुड रहती है और टेनिंग एक ऑयल बनता है उसके काम आती है। मैं उसका आपको फिगर दिखाऊंगा अभी, है ना। ये आप देख सकते हैं, ये क्यूब्राचो, ये देखिए आप नाम लिखा हुआ है क्यूब्राचो, है ना। ये एक टिंचर बनता है, ये लिखा हुआ है मदर टिंचर, है ना। तो इसको एक्स ब्रेकर भी बोलते हैं, काफ़ी हार्ड होती है ये, आपने लकड़ी जो अभी देखी, इसलिए कुल्हाड़ी, एक्स कुल्हाड़ी जो है वो भी टूट जाए इसलिए इसको एक्स ब्रेकर बोलते हैं इस लकड़ी को, है ना। ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया है eucalyptus forest, in Natal palm trees thrive, है, नटाल रीजन में पाम ट्रीज मिलेंगे। The Gulf states of USA have lowland deciduous forest, और गल्फ स्टेट रहेंगे यूएसए के, वो लोलैंड डेसिडुअस फॉरेस्ट वहाँ पे देखने को मिलेंगे। इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात करते हैं तो साउथ ईस्टर्न चाइना, वहाँ पे हमारे देखने को मिलेगा राइस, टी एंड मलबरीज, है ना। मलबरीज यानी कि जो सहतूत होता है उस पर हम रेशम के कीड़े जो पालते हैं रेशम उत्पादन के लिए, तो उसको बोलते हैं सेरिकल्चर। तो सेरिकल्चर इज डिक्लाइनिंग, अभी डिक्लाइन हो रहा है, है ना। साउथ ईस्टर्न यूएसए की बात करते हैं, है ना, तो wide spread cultivation of maize और कॉटन, मक्का और ये कॉटन का ज़्यादा वहाँ पे खेती होता है। Corn and cotton belt of USA बोला जाता है। Fruit and tobacco are also grown. Natal South Africa region की बात करते हैं तो वहाँ पे शुगर केन की खेती होती है। और साउथ अमेरिका की बात करते हैं तो कॉफ़ी और मेज का और डेयरी का वहाँ पे ज़्यादा उत्पादन होता है। फार्मिंग की बात करते हैं मानसून चाइना में, तो a third of the world's rice is grown in China. तो वर्ल्ड का वन थर्ड तो जो राइस है वो चाइना में ग्रो होता है। Though the huge population leaves very little for export, लेकिन इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन है कि एक्सपोर्ट बहुत कम करते हैं। Monsoon China has all the ideal condition for paddy cultivation. Paddy cultivation या चावल की खेती के लिए वार्म क्लाइमेट मिल जाता है, moderately wet throughout the year, मैंने बताया मानसूनल रिवर्सल होता है विंड्स का, और थ्रू आउट द ईयर उनको प्रेसिपिटेशन मिल जाता है। एंड एक्सटेंसिव लोलैंड और fertile moisture retentive alluvial soil भी देखने को मिल जाती है, यानी कि मॉइस्चर उसमें प्रेजेंट रहे, मतलब बनी रहे ऐसी सॉइल है। तो इसलिए ये जो कंडीशन है वो राइस कल्टीवेशन या पैडी कल्टीवेशन के लिए सही है और वहाँ पे चावल की अच्छे से खेती हो पाती है। और फ्लैट लैंड कम होने से क्या हो गया है कि लोग हिल स्लोप्स वगैरह पे भी खेती करने लगे हैं, यानी कि पैडी उत्पादन करने लगे हैं। तो एग्रीकल्चर अगर हम गल्फ स्टेट में देखते हैं तो वहाँ पे हमारे मेन मिलते हैं कॉर्न, कॉटन और टोबैको। ये हमारे गल्फ स्टेट या यूएसए के जो स्टेट्स हैं या मैक्सिको का वो रीजन जहाँ पे ये हमारे गल्फ गल्फ क्लाइमेट देखने को मिलता है, वहाँ पे कॉर्न, कॉटन और टोबैको इनकी खेती सबसे ज़्यादा होती है। अगर हम कॉर्न कॉर्न की अगर हम कॉर्न की बात करते हैं तो ह्यूमिड एयर चाहिए, सनी समर चाहिए, है ना, हैवी शावर चाहिए, तो ये सूट करता है इस क्रॉप को, तो वो सब हमें गल्फ क्लाइमेट में देखने को मिल जाता है, इसलिए यहाँ पे कॉर्न की खेती हो जाती है। तो more than half of world production जो है, यानी फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा कॉर्न जो है वो इस रीजन में होता है। और एक्सपोर्ट कितना होता है? केवल तीन परसेंट, क्योंकि वहाँ का जो मेन ऑक्यूपेशन है या प्रोडक्शन है वो है बीफ और पोर्क इंडस्ट्री का, है ना। तो वहाँ पे जानवरों को फैटनिंग किया जाता है, मोटा किया जाता है खिला खिला के, है ना। क्या ये कॉर्न, ये कॉर्न खिला खिला के फैटनिंग ऑफ एनिमल की जाती है। तो फिर उसका बीफ का और पोर्क इंडस्ट्री से जो एक्सपोर्ट होता है वो वहाँ पे मेन ऑक्यूपेशन है। तो fattened animals are then sold to meat plant. Meat plant है शिकागो में है, और ना सिंसिनाटी है, उटाह रीजन है, उटा प्रोविंस है, वहाँ पे सिंसिनाटी जगह है, है ना। तो शिकागो सिंसिनाटी में ये कॉर्न बीफ फिर प्रोसेस किया जाता है, है ना। बाकी ये सेंट लॉरेंस वाटरवे वगैरह हम पढ़ेंगे जब हम अमेरिका के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। कॉटन की बात करते हैं, है ना। तो कॉटन के लिए जो कंडीशन है, सबसे मेन कंडीशन है 200 डेज फ्रॉस्ट फ्री, तो वो देखने को मिल जाता है गल्फ क्लाइमेट में, है ना। तो gulf type of climate is undoubtedly the best for cotton growing. जैसे कॉर्न के लिए जो कंडीशन सही है वो देखने को मिल जाती है, ऐसे कॉटन के लिए भी जो लॉन्ग हॉट ग्रोइंग सीजन है ना, लॉन्ग हॉट ग्रोइंग सीजन देखने को मिल जाता है, 200 डेज फ्रॉस्ट फ्री मिल जाते हैं, है ना, फ्रॉस्ट नहीं होता, है ना। Moderately high temperature permits the crop to grow slowly and mature within six month. तो यहाँ पे हम देख सकते हैं मिसिसिपी फ्लड प्लेन्स है, अटलांटिक कोस्टलैंड है, है ना। यहाँ पे ये कॉटन का अच्छे से प्रोडक्शन हो पाता है। हम वैसे भी हम बोलते हैं मैक्सिकन कॉटन काफ़ी अच्छा रहता है, है ना। अमेरिका का कॉटन जो है सबसे अच्छी क्वालिटी का रहता है, और हमारे इंडिया का कॉटन रहता है वो सबसे ख़राब क्वालिटी का रहता है ना। क्वालिटी कैसे देखते हैं कॉटन में, उसका जो फाइबर लेंथ है, शॉर्ट फाइबर रहता है तो ख़राब क्वालिटी मानते हैं, और अगर लॉन्ग फाइबर रहता है तो उसको हम अच्छी क्वालिटी का मानते हैं। तो जो अमेरिकन कॉटन रहता है वो लंबा रहता है, है ना। The most dreaded enemy of cotton belt, तो एक वहाँ पे कीड़ा है बॉल्ट वेविल। ये क्या है, ये पूरा कॉटन की जो पौधे होते हैं, कॉटन के जो फ्लावर होते हैं जिनसे हम कपास निकालते हैं, उनको पूरा खा जाता है, है ना। तो ये काफ़ी घातक रहता है कॉटन की खेती के लिए बॉल वेविल, ये एक कीड़ा है, है ना। तो इससे क्या हुआ है कि वेस्टवार्ड माइग्रेशन हो गया है कॉटन बेल्ट का नॉर्थ अमेरिका में। टोबैको की बात करते हैं, ये एक नेटिव क्रॉप है, है ना, अमेरिका का, ये बना ही अमेरिका में है, है ना, अमेरिका में इसकी उत्पत्ति हुई है इसकी टोबैको की। तो वर्जीनिया टोबैको जो है काफ़ी फेमस है। तो इसके लिए भी जो ह्यूमिड एटमॉस्फेयर चाहिए, वार्म और वेल ड्रेन्ड सॉइल चाहिए, गल्फ स्टेट में जो है वो मिल जाती है, गल्फ क्लाइमेट में मिल जाती है। Enable tobacco to be successful cultivated in many of the eastern state of USA, है ना। तो सबसे ज़्यादा टोबैको यूएसए में, यूएसए में होता है। नो लेस देन हाफ, मतलब कम से कम फिफ्टी परसेंट तो यूएसए से ही एक्सपोर्ट होता है इंटरनेशनली टोबैको। अब हम बात करते हैं crops in southern hemisphere. Southern hemisphere में बात करेंगे तो नटाल वाले रीजन में जो हम बात करते हैं कैन शुगर की, है ना, और कॉटन भी होगा, टोबैको भी होगा। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि अगर इस क्लाइमेट की हम बात कर रहे हैं, वार्म टेम्परेट ईस्टर्न मार्जिन जो क्लाइमेट है उसकी बात कर रहे हैं, तो हमारे कैन शुगर हो गया, कॉटन हो गया, टोबैको हो गया, है ना, ये सब हमारे मेन रहेंगे। मेज हमने बताया, maize extensively cultivated for use both as food and animal fodder, animal के चारे के लिए भी काम आएगा मेज, है ना। In South America where rainfall is less than 120 centimetre, south, South America में हमने कहाँ बताया ये वाला क्लाइमेट, है ना, पराग्वे रीजन में ना, पराना रिवर है उस रीजन में, तो 120 सेंटीमीटर से कम रहेगी तो वहाँ पे ग्रासलैंड मिलेंगे, और जहाँ ग्रासलैंड मिलेंगे वहाँ पे क्या होगा, कैटल एंड सीप रेयरिंग का काम होगा, है ना, मीट वगैरह का काम होगा, वूल का काम होगा। Further north in southern Brazil, अगर साउदर्न, अभी नॉर्थ भी लिखा है, साउदर्न ब्राज़ील भी लिखा है, इसका मतलब आप समझिएगा कि मतलब जो ब्राज़ील है ये हमारा अगर अमेरिका, साउदर्न अमेरिका है, है ना, तो यहाँ पे हमारा ब्राज़ील है, तो हम इस एरिया की बात कर रहे हैं, साउदर्न ब्राज़ील के नॉर्थ की बात कर रहे हैं, है ना। तो rainfall increases to more than 120 centimetre, तो फॉरेस्ट भी मिलने लगेंगे वहाँ पे, है ना। भाई सीधी सी बात है, ज़्यादा पानी गिरेगा तो फिर वहाँ पे फॉरेस्ट मिलने लगेंगे, है ना। तो पराग्वे टी काफ़ी फेमस है, है ना। लम्बरिंग के लिए एरुकारिया, लम्बरिंग की बात करें तो एक एरुकारिया और पराना पाइन है, वो काफ़ी फेमस है। कैटल और सीप रियरिंग का काम होता है, मेज कैन शुगर उगाए जाएंगे, है ना, कैन शुगर का प्रोडक्शन होगा। अब ऑस्ट्रेलिया की अगर बात करते हैं तो जायंट यूकेलिप्टस, ऑस्ट्रेलिया जब भी आता है वहाँ यूकेलिप्टस जरूर आ जाता है किसी भी क्लाइमेट में, है ना। तो giant climate, giant eucalyptus trees rise one above the other right up to the eastern highland, है ना। तो ये मैं आपको इतना थ्योरी मैं इसलिए देता हूँ कि आपको और कहीं से ना पढ़ना पड़े, आप इसी स्लाइड से या मैं जो pdf अवेलेबल करा दूंगा आपको, आप डाउनलोड कर लेंगे, इसी से आप पूरा पढ़ के पूरा एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। Eastern margin of New South Wales की बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया में, है ना, तो वो चीफ सोर्स है किसका, ऑस्ट्रेलियन मिल्क, बटर, चीज़, यानी जितने भी डेयरी प्रोडक्ट्स होंगे उसका, केन शुगर का, मेज का, है ना।
तो हमने पढ़ लिया है mediterranean climate अपना कंप्लीट किया है सी वार्म टेम्परेट के अंदर, है ना, और ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल भी कंप्लीट कर लिया है। अब हमारा रह जाता है मरीन वेस्ट कोस्ट, है ना, जिसको हम बोलेंगे सी एफ। सी का मतलब तो हम जान ही रहे हैं वार्म टेम्परेट, एफ का मतलब हो जाएगा फुल ईयर रेन, यानी कि यहाँ पर ड्राई सीजन नहीं मिलेगा, है ना। मरीन वेस्ट कोस्ट की बात कर रहे हैं ना, वेस्टर्न कोस्ट पे मिलेंगे और मरीन इन्फ्लुएंस रहेगा, है ना, तो कोई ड्राई सीजन नहीं रहेगा। एफ से मतलब है फुल ईयर रेन रहेगी। तो ये मैं आपको अगले लेक्चर में पढ़ाता हूँ, है ना। अपना ये लेक्चर हम यहीं पे ख़त्म करते हैं, और आपको लेक्चर कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you.